Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी को दिवाली और धनतेरस की बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सबकी रिक्वेस्ट पे एक बार फिर मैं श्रृंगार का वीडियो लेकर आई हूँ माता लक्ष्मी का, क्योंकि भाई दिवाली है और दिवाली स्पेशल तो माता लक्ष्मी का ही श्रृंगार होगा। अन्न धन की देवी कही जाती हैं ये, धन वर्षा करने वाली। तो इस दिवाली धनतेरस वैसे भी कहा जाता है हम भारतीय कोई कसर नहीं छोड़ते माता लक्ष्मी को दिवाली पर प्रसन्न करने की। घर सजाना हो, साफ सफाई हो, पंद्रह दिन पहले से शुरू हो जाती है। तो चलिए आज हम माता रानी को सजाते हैं, इनका श्रृंगार करते हैं। तो देखिए ये ड्रेस आप देख चुके होंगे, इस तरीके की ड्रेस पूरे मंदिर ने मेरी पहन रखी है। तो मैंने चोली और लहंगा पहले ही पहना दिया है, चरण दर्शन करा दिए हैं आपको। और ये बैठी हुई मुद्रा में माता लक्ष्मी है, खड़ी हुई मुद्रा में मूर्ति नहीं है मेरी। तो देखते हैं आज माता रानी क्या पहनेंगी। चोकर हार मैंने इनको पहले ही पहना दिया है और लॉन्ग हार है ये। एक्चुअली नवरात्रि की ड्रेस में उन्होंने ये हार पहना था, तब मैंने जुगाड़ करके पहनाया था पीछे से छोटा करके, बट आज इस हार को नहीं पहनाऊंगी क्योंकि दिवाली है, धनतेरस है, तो इनका श्रृंगार भी उसी तरीके से करेंगे। माता लक्ष्मी लगना चाहिए कि भाई धन की देवी हैं ये, तो आज उनका श्रृंगार मैं कुछ उसी तरीके से करने वाली हूँ। I hope Mata Rani स्वीकार करें और ये श्रृंगार आप सबको बहुत पसंद आए। तो चलिए देखते हैं कि क्या पहनाऊंगी, कैसे पहनाऊंगी। ये कॉइन वाली माला पहनाने वाली हूँ, लेकिन पहले चुन्नी सेट कर लेती हूँ। तो बस चूनर को इस तरीके से सेट करेंगे, सीधे पल्ले में सेट करेंगे। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि सीधे पल्ले में करूँ। मैं खुद भी साड़ी पहनती हूँ तो कई बार सीधे पल्ले में पहनती हूँ, मुझे थोड़ा अच्छा लगता है। तो मैं ना कभी भी माता रानी का या दुर्गा जी का, देवी जी का श्रृंगार करूँ या राधा रानी का, तो ज़्यादातर आप सबने देखा होगा मैं इसी तरीके से चुन्नी सेट करती हूँ। तो देखिए, और ये बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि आपने माँ सरस्वती का विग्रह कहाँ से लिया और कितने का लिया, माता लक्ष्मी का विग्रह कितने इंच का है, प्राइस बता दीजिए, डिटेल बता दीजिए। तो मैं आप सबको बताना चाहूँगी, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं सरस्वती जी के श्रृंगार के लिए, बट इतना बिजी शेड्यूल है आप सबके लिए वीडियो बनाना, फिर ये रिक्वेस्टेड वीडियो बनाना कि पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा है मैं सारी चीज़ें एक साथ कर पाऊँ। प्लस त्यौहार तो हमारे घर में भी है, बट फिर भी मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप सब मेरे सब्सक्राइबर मुझसे सेटिस्फाइड रहें और मेरे चैनल पे बने रहें। तो आप सबकी रिक्वेस्ट पे आज माता लक्ष्मी का श्रृंगार का वीडियो लेकर आई हूँ। और जिन लोगों ने मुझे सरस्वती जी के विग्रह के लिए कहा है उनको भी मैं बताना चाहूँगी कि रिक्वेस्ट है, आप थोड़ा वेट करिएगा, आपको वो वीडियो बहुत जल्द मिल जाएगा। तो देखिए मैंने चुन्नी सेट कर दी है और उनको कमरबंद पहना दिया है। कमरबंद पहनाने से चूनर बहुत अच्छे से सेट हो जाती है। अब ये कॉइन वाली माला जो है ना, पीछे चेन बड़ी है एक्चुअली, तो ना हम जुगाड़ करेंगे और इसमें गांठ मार देंगे चेन में, तो थोड़ी सी सेट हो जाएगी। तो इसी तरीके से सेट करके इनके हाइट की बना देंगे। और ये विग्रह जो मेरा है ये पाँच इंच का है और ये पूरा इनके सर की जो ऊपर आता है ना वहाँ तक माने तो पाँच साढ़े पाँच इंच का आप मान लीजिए, साढ़े पाँच इंच का ही विग्रह है। तो इतने छोटे विग्रह में भी इतना अच्छा श्रृंगार हो सकता है।
बस क्या होता है, रेडीमेड ड्रेस जब हम पहनाते हैं ना तो वो लुक नहीं आता। आप चाहे तो ट्राई करके देख लीजिएगा। इसीलिए मैं हमेशा घर की बनी ड्रेस पहनाती हूँ। और ये ड्रेस भी उतनी अच्छी नहीं बनी है क्योंकि कपड़ा मेरे पास लास्ट में कम पड़ा था, वरना मेरा पुराना आप माता लक्ष्मी के श्रृंगार का वीडियो देखिएगा, ड्रेस बहुत ज़्यादा घेर वाली होती है। तो देखिए, और ये चोली से पीछे का विग्रह पूरी तरीके से कवर है और पूर-, पीछे पूरी चुनरी और हेयर आते हैं। और घाघरा भी ऑलमोस्ट अभी मैं जब सेट करूंगी तो थोड़ा घाघरा भी पीछे जाता है। तो अभी मैंने माता रानी को यहाँ पे मोतियों की माला भी पहनाई है, कॉइन वाली माला पहनाई है माता लक्ष्मी का स्वरूप देने के लिए। और इनके घुंघराले केश इनको धारण करा दिए हैं। ये 5 इंच का विग्रह है, यानी कि ऊपर तक का बताऊंगी, हेयर की जो ऊपर टिप आती है वहाँ तक का, तो 5.5 इंच का। मैंने यहाँ आज गोल्डन लुक दिया है पूरा, तो गोल्डन ही मैंने यहाँ पे कान के कुंडल पहनाए हैं। और देखिए बालों को अच्छे से सेट कर देंगे। उसके बाद हम इनका ये हार मैं नहीं पहनाने वाली हूँ, मैंने 2 बार लगा के देखा बट नहीं पहनाया। अब देखिए माता लक-, रानी के ना हाथ से धन वर्षा होती है ना, तो एक और दूसरी माला है उसकी मैंने चेन हटा दी है और उनके हाथ से ना टक कर दी है, ऐसे लग रहा है कि धन वर्षा कर रही है माता लक्ष्मी। I hope इस दिवाली हम सबकी लाइफ में धन वर्षा करें, मेरा भी कुछ भला हो और आप सबका भी भला हो, मेरे सारे सब्सक्राइबर का भला हो। आप सबके सपोर्ट की वजह से मैं आज 35,000 सब्सक्राइबर की फैमिली तक पहुंच गई हूं। सिर्फ और सिर्फ आप सबके लिए मैं ये वीडियो बना रही हूं ताकि आप सबको भी माता रानी की कृपा प्राप्त हो। मैं अपनी लाइफ का अनुभव बताऊं, शायद मेरी लाइफ में से मेरे बहुत सारे करीबी हों जो मेरा वीडियो ना देखते हों, लेकिन आप जो 35,000 लोग मेरे साथ जुड़े हुए हो, आप जो इतने अच्छे अच्छे अभी मुझे कमेंट कर रहे हो, मैं अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकती कि मेरी दिवाली ऑलरेडी इस बार बहुत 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 अच्छी है, सिर्फ और सिर्फ आप सबकी वजह से। बहुत ज़्यादा कभी-कभी होता है ना, अपनों से इतना प्यार नहीं मिलता जितना परायों से मिल जाता है। तो अब आप सभी लोग मेरी फैमिली हो, मेरी यूट्यूब फैमिली हो, जो मुझे इतना प्यार और सपोर्ट दे रहे हो, तो मेरी रिक-, आप सबकी जो छोटी-छोटी सी रिक्वेस्ट होती है ना, वो मुझे ऐसे लगता है मेरी ड्यूटी है कि मैं उसका रिप्लाई करूं, जल्दी से जल्दी रिप्लाई करूं। कुछ लोग मुझे कमेंट करके ThankYou बोलते हैं कि आप इतनी जल्दी रिस्पॉन्स कर देती हैं कमेंट का, तो बस इसीलिए क्योंकि आप सब लोग मेरी फैमिली हो, आप सबके सपोर्ट की वजह से आज मैं 35,000 की यूट्यूब फैमिली मेंटेन कर पाई हूँ। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोगों में से कुछ लोगों ने मुझे कहा था कि मैं खाल कुकिंग प्रोफाइल में भी अपनी प्रोफाइल बना दूँ, तो मैंने वहाँ पर भी अपनी प्रोफाइल बनाई है, वो भी चेक करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम पे भी मुझे सपोर्ट दीजिएगा। और देखिए बातों ही बातों में माता लक्ष्मी का श्रृंगार हो चुका है, इनकी मंद मंद मुस्कान आप सब देख रहे होंगे। आप सबकी दिवाली बहुत शुभ जाए, ऐसे ही प्यार और आशीर्वाद हमें देते रहिएगा। मुझे आप सबके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ThankYou so much, happy diwali.